जिस किसी ने भी मंत्री महोदय को ये जवाब तैयार करके दिया है, वो संभवतः उसकी संवेदनाएं मर चुकी है। कमी नहीं है कहूंगा। जिंदगी जीने के लिए डिग्निटी चाहिए, आप मौत को भी डिग्निटी नहीं दे रहे हैं। ये कह करके कि ऑक्सीजन की कमी नहीं थी, तो नितिन गडकरी जी ने गलत बयान किया था क्या? लेकिन ये जो डिनाई कर रहे हैं ना आप, ये आंकड़े के प्रबंधन से कोरोना प्रबंधन नहीं होगा। आपकी आंखों का पर्दा आपको हटाना होगा।
केंद्र सरकार ने राज्यसभा में लिखित जवाब दिया है कि ऑक्सीजन की कमी से किसी भी व्यक्ति की देश में मौत नहीं हुई है। इस पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं RJD नेता Manoj Jha जी। सर, जिस तरीके से जवाब दिया है, आपको क्या लगता है, क्योंकि दूसरी लहर में एकदम यही दिखाई पड़ रहा था कि ऑक्सीजन की कमी है, हाहाकार मचा हुआ था इस बात को लेकर।
देखिए, मैं तो एक बात समझता हूं कि जिस किसी ने भी मंत्री महोदय को ये जवाब तैयार करके दिया है, वो संभवतः उसकी संवेदनाएं मर चुकी है। कमी नहीं है कहूंगा। आप सब ने, आपका चैनल हो, बाकी चैनल हो, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो, क्या हम वो पौने दो महीने, डेढ़ महीने भूल सकते हैं? मीडिया के कई साथी इस दुनिया से गए वक्त पर ऑक्सीजन नहीं मिलने के कारण। मैं समझता हूं अगर इस तरह की टिप्पणी कर रहे हैं, इस तरह के लिखित आंसर दे रहे हैं या ऑरली दे रहे हैं, ये संदेश साफ है कि ये अभी भी एक्नॉलेज करने को तैयार नहीं। कल मैंने सदन में कहा था कि जिंदगी जीने के लिए डिग्निटी चाहिए, आप मौत को भी डिग्निटी नहीं दे रहे हैं। ये कह करके कि ऑक्सीजन की कमी नहीं थी, तो नितिन गडकरी जी ने गलत बयान किया था क्या? मैं समझता हूं कि एक अच्छी सरकार, साफ सुथरी पारदर्शी सरकार होती है जो अपनी गलतियों को स्वीकारे। नहीं था ऑक्सीजन हमारे पास, स्वीकारिए, लेकिन ये जो डिनाई कर रहे हैं ना आप, ये आंकड़े के प्रबंधन से कोरोना प्रबंधन नहीं होगा। आपकी आंखों का पर्दा आपको हटाना होगा।
उनका कहना है कि आंकड़े राज्य सरकार तैयार करती हैं और वो जो भी आंकड़े देती हैं उसके हिसाब से हम लोग यहाँ से उसको आगे बढ़ाते हैं।
नहीं, मैं सीधी तौर पे कहता हूं, मैं क्लीन चिट, कोई भी जो लाखों लोग मरे हैं वो राज्य सरकारों को भी क्लीन चिट नहीं दे रहे हैं। क्या मंत्रियों को पता नहीं था? वो अपने संबंधियों के लिए एसओएस कॉल करते थे, एम्पलीफाई करते थे, सब झूठे थे ना। वो जो लाखों लोग मरे सब झूठे थे। कमाल के लोग हैं साहब। मैं, मैंने ऐसी व्यवस्था कतई और कभी नहीं देखी। ईश्वर करे फिर इस तरह के जवाब देखने को ना मिले।
तीसरी लहर जिस तरीके से सरकार उसकी तैयारी कर रही है, ऐसे में इस तरीके का जो जवाब आया है उस पर आपको क्या लगता है?
देखिए, मैं उसको सीधे लगता है कोई भी सरकार हो, केंद्र की सरकार हो या राज्यों की सरकार हो, अगर आप डिनायल मोड में रहेंगे ना, आप कोई प्रबंधन नहीं कर पाएंगे। तीसरी आएगी, चौथी आएगी, लोग इस दुनिया से जाएंगे, आपके लिए वो नंबर होगा। आप कहेंगे कि फलाने देश की तुलना में हमारे देश में कम मौतें हुई। साहब, ये जरा उस परिवार को जाके बोल दीजिए जिसने अपने पिता, भाई, माँ, बहन खोए ना। वो आंकड़ा नहीं देखते हैं, वो अपने जाने वाले को देखते हैं जो चले गए। मैं समझता हूं वो नजर अगर पैदा नहीं करती है हमारी सरकार, तो मैं सिर्फ इतना कह सकता हूं, गॉड ब्लेस you.
सरकार ने जिस तरीके के आंकड़े दिए हैं, क्या आने वाले दिनों में संसद में एक बार फिर आप लोग इस मुद्दे को उठाएंगे ऑक्सीजन की कमी को लेकर?
देखिए, मैं, मैं आपको बताऊं, 267 के तहत पहले दिन ही मैंने नोटिस किया था ऑडिट का। आपको मौत जो हुई है उसके आंकड़े को फिर से रिविजिट करना होगा, क्योंकि आपके आंकड़ों में, शमशान के आंकड़ों में, कब्रिस्तान के आंकड़ों में और हर घर के चिराग बुझने के आंकड़े में, मैं फिर से एक बात कहता हूं, कल मैंने सदन में कहा था और आपसे भी, आपके माध्यम से कह रहा हूं, आप हम में से कोई ये नहीं कह सकता इस देश में कि हमने किसी एक जानने वाले को नहीं खोया। फिर वो आंकड़ा तब लगेगा आपको कि इसको रिविजिट करके रिवाइज करने की आवश्यकता है।